ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं करक राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 अगस्त से 25 अगस्त याने की इन 7 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में कि ये 7 दिन आपकी राशी वालों के लिए गिरह नक्षक्तनों के साब से किस प्रकार रहने वाले हैं इन 7 दिनों में आपको किनकिन चीजों से फाइदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधान रहना होगा साथ इसाथ इन 7 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महतपपूर और सटीक जान करते हैं भगवान शनीदेव के सच्च भक्त वीडियो को लाइक करें और सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनीदेव अवशल कें जिससे भगवान शनीदेव का शिरवाद आपको शीदे प्राप्त हो सके तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राश कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते कूरी करने में आपको आनंद आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तों साथिसाथ यह समय भग् इसले काफी समय से रुका हुआ या फिर अठका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परंतु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तों यह समय विध्यार्तियों की पृतियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएग को मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तों साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से संबंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुस नुमा वाता व काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अठके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होनी की संभवना हैं किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई समचार सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा के संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धि मता वें होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तों साती साथ यह समय कुछ लोग आपकी आलोचनावे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बनाकर रख सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध मधूर बनाकर रखने में आपका विशेश योगदान रहेगा दोस्तों यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवशक हैं कई ब अरिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती हैं संतान का जिद्दी वे अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है विर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतन रखने की आवशक्ता है भूमी वे वाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश से लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस में भी आप कटोती करें करोद वे उत्तेजना पर आपको जरूर नियंतन रखने की आवशक्ता है अन्यता किसी के साथ आपके संबंदी भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ इसाथ अपनी भावुक्ता और उदार्ता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथ इसाथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवा साथ यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती है इसलिए कुछ समय परिवार के साथ बैठकर समय व्यतित करना माहूल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तों साथ इसाथ पती पतनी के मध्धें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका वे अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी सम्बंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसनता पूर्ण रहेगा दोस्तों बात अगर आपके व् पार वे कामकाज में कुछ थोसवे महत्पपूर्ण आप निर्ने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी में किसी प्रकार की गलती होने से अधिक कारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तों साति सात कारोबार में कड़ी महनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नौकरी में हलकी साति सात कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्कर्टिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अधिकारी या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकर पिछले काफी समय से चल रही थी उसके गिरिया निवन्त करने का समय आ गया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षय को प्राप्त करने का आपके ऊपर समय दबा का ओडर भी कैंसिल हो सकता है और पैसे भी फस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है, लिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तो साती सात व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे नोकरी में छोटी मोटी समस्य आ सकती हैं परन्तु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तनाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड़्डियों में दर्द जैसी समस्याएं रह सकती है वर्तमान महौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्थ आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्चक है साथ साथ वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वज़े से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजूर हो सकता है दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग और प्रणयाम का सहरा ले जो आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा